नमस्कार, study materials में स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं अनिल सर सब एग्ज़ाम क्लासेस में हिंदी के जो क्लास लेते हैं वही हूँ। तो चलिए आज देखते हैं कि कैबिनेट में जो दस हज़ार नौकरियों पर जो मुहर लगने वाली है वह किस किस पर क्या लगने वाली है। तो कैबिनेट में दस हज़ार नौकरियों पर क्या है मुहर लगने वाली है। चलिए इसको हम लोग विस्तार से जानते हैं, क्या कुछ खबर निकल करके आए हैं। तो युवाओं को रोजगार देने को लेकर हेमंत सरकार रेस में है। नियुक्ति नियमावलियों में संशोधन के बाद विभिन्न विभागों में नियुक्तियाँ का रास्ता जो है अब साफ हो गया है। बुधवार को होने वाली राज्य कैबिनेट की बैठक में दस हजार दस हजार नौकरियाँ देने के निर्णय पर मुहर लगने की उम्मीद है। अभी तक की तैयारियों के अनुसार सरकार आम लोगों को राहत और रोजगार देने वाले कई निर्णयों को ज़मीन पर उतारेगी और कैबिनेट में इससे संबंधित कई प्रस्ताव आने वाले हैं। सूत्रों के अनुसार 19 जनवरी को होने वाली कैबिनेट के बैठक के लिए प्रस्तावों का संख्या 40 से अधिक 40 से अधिक हो सकती है, जिसमें रोजगार के अवसर मुहैया कराने वाले प्रस्ताव क्या है, प्रमुख है। माध्यमिक माध्यमिक शिक्षक, प्लस टू शिक्षक और कई प्रकार की नौकरियाँ के लिए नियमावली को संशोधित किया जा चुका है और अब इसे कैबिट कैबिनेट में अब इसे कैबिनेट में स्वीकृति मिल जाएगी। माना जा रहा है कि अब तक जितनी नियमावली की स्वीकृति की गई है उसके हिसाब से दस हज़ार के करीब नौकरियाँ का मार्ग प्रशस्त हो गया है। पूर्व में जो नियमावली स्वीकृत हो चुकी है उसके हिसाब से चार हज़ार नौकरियाँ के लिए चार हज़ार नौकरियाँ के लिए कर्मचारी चयन आयोग और झारखंड लोक सेवा आयोग की अधियाचना भेजी जा चुकी है। लगभग लगभग ढाई हज़ार नियुक्तियों के लिए विज्ञापन भी निकल चुका है। इस हिसाब से कैबिनेट की अगली बैठक में रास्तों का पिटारा भी क्या है को लेकर के आएँगे। हिसाब से अगर इस हिसाब से कैबिनेट की अगली बैठक राहतों का पिटारा लेकर के आएँगे। ओके, धन्यवाद। मेरे द्वारा दिया गया जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।